Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है vikas31tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं तो आपको पता ही होगा कि यूट्यूब पर नए नए अपडेट्स आते रहते हैं, लेकिन ये जो अपडेट है वो इंडियन गवर्नमेंट भारत सरकार की तरफ से आया है, जिसके बारे में आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वरना आपको भारी जुर्माना चुकाना पड़ सकता है। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। छोटी सी है पर आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहता हूं कि यूट्यूब पर कुछ टाइम पहले, या आपने ये न्यूज़ भी सुनी होगी, एक रूल आया था कि अगर आप किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर या यूट्यूब पर अगर आप कोई वीडियो बनाते हैं, कोई स्पॉन्सर वीडियो बनाते हैं, स्पॉन्सर वीडियो का मतलब है अगर आप उस वीडियो को करने के किसी कंपनी से पैसे ले रहे हैं, मतलब कोई कंपनी आपको कह रही है कि आप हमारी तरफ से इस प्रोडक्ट के ऊपर वीडियो बना दीजिए, इसके रिव्यू के ऊपर वीडियो बना दीजिए, आपको स्पॉन्सर वीडियो का पता ही होगा जिससे आप पैसे कमा सकते हैं। अगर आप उस तरह की वीडियो बनाते हैं तो आपको उस वीडियो के अंदर इंक्लूड पेड प्रमोशन का बैच लगाना होगा। मतलब आपको अपनी वीडियो में ये बताना होगा कि आपकी ये वीडियो स्पॉन्सर वीडियो है, जिससे ऑडियंस को ये पता लग सके कि आपकी जो भी ये वीडियो है वो एक स्पॉन्सर्ड है, आप इसके पैसे ले रहे हैं। उसी तरीके से अगर आप इंस्टाग्राम पे कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो बनाते हैं तो उसके अंदर भी, ये वीडियो के अंदर भी आपको पेड पार्टनरशिप प्रोग्राम का हैशटैग या फिर इंक्लूड पेड प्रमोशंस, इस तरह का आपको वीडियो में बैच लगाना होगा, उसमें हैशटैग लगाना होगा, या आपको वीडियो में बताना होगा कि ये एक पेड पार्टनरशिप प्रोग्राम के तहत एक स्पॉन्सर्ड वीडियो है। तो इस तरीके से जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं उस पर अगर आप स्पॉन्सर वीडियो करते हैं तो उसमें आपको ये सारी चीज़ें बतानी होंगी कि एक स्पॉन्सर्ड वीडियो है, अपनी ऑडियंस को ये बताना होगा। तो इस रूल को काफ़ी सारे यूट्यूबर्स ने फॉलो भी किया और काफ़ी सारे यूट्यूबर्स ने इसको इग्नोर भी किया। उनको मेल भी आया होगा कि अगर आप स्पॉन्सर्ड वीडियो बना रहे हैं तो उसके अंदर आपको इंक्लूड पेड प्रमोशंस ये मेंशन करना होगा, लेकिन कई सारे यूट्यूबर्स ने इसको इग्नोर किया। तो अब इंडियन गवर्नमेंट भारत सरकार की तरफ से क्या अपडेट है वो मैं आपको बताता हूँ। भारत सरकार की तरफ से ये अपडेट आया है कि अगर आप अब इस तरीके की गलती करते हैं, अगर आप कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो बनाते हैं और उसमें आप मेंशन नहीं करते, आप बताते नहीं हैं कि ये एक स्पॉन्सर्ड वीडियो है अपनी ऑडियंस को, ना उसमें कोई आपने हैशटैग लगाया ना कोई बैच लगाया है, तो पहली बार अगर आप इस गलती को करेंगे तो आपको 10 लाख रुपए तक का जुर्माना भरना पड़ सकता है। और अगर आप बार-बार इस तरीके की रिपीटिशन करेंगे, बार-बार इन गलतियों को करेंगे, इस तरह की गलतियां, तो आपको 10 से 20 लाख रुपए तक का जुर्माना भरना पड़ सकता है और उससे भी ज़्यादा हो सकता है। तो आपको इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है। अगर आपको स्पॉन्सर्ड वीडियो बनाते हैं तो उसके अंदर आपको इंक्लूड पेड प्रमोशंस या उस वीडियो के अंदर आपको बताना है कि ये एक पेड पार्टनरशिप प्रोग्राम के तहत एक स्पॉन्सर्ड वीडियो है। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये अपडेट अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.